होता पेपर वन पेपर टू या प्री और में
मोस्ट पॉपुलर फैकल्टी.
सर की वीडियोस में वो बात लगी, वो लाइक एक स्पार्क होता है ना, एक एक एनर्जी होती।
था, यानी कि अगर आप तीन क्वेश्चन गलत करते हो paper. Hello everyone, hello my dear students, कैसे हैं आप लोग? I hope you guys doing great. Welcome back once again. IC engine ये बेसिकली पूरी तरह से थर्मोडायनेमिक्स का एप्लीकेशन है। एप्लीकेशन इन सेंस अब जो भी आप थर्मोडायनेमिक्स स्टडी किए हो अलग अलग लॉ के बारे में, जितना हम लोग प्रोसेस देखे हैं, जैसे आइसोबारिक हो गया, आइसोकोरिक हो गया, एडियाबेटिक हो गया, पॉलीट्रोपिक हो गया, जो हम लोग कार्नोट साइकिल वगैरह पढ़े हैं, कार्नोट साइकिल में कौन कौन सा प्रोसेस होता है, उन सब का ही यहाँ पे यूज किया जाता है। Because यहाँ पे भी हम लोग पढ़ेंगे इंजन के बारे में ही। और Internal Combustion Engine है, नाम से पकड़ो IC, I for internal, C for combustion, E for engine तो है ही IC Engine. मतलब ऐसा इंजन जिसमें हम लोग कंबसन जो कर रहे हैं वो इंटरनली कर रहे हैं, अंदर में ही जल रहा मेरा फ्यूल, अंदर में ही जल रहा मेरा फ्यूल, उस तरह के इंजन को हम लोग Internal Combustion Engine कहते हैं। इंटरनल कंबसन मतलब जला रहे हैं, जो मेरा केमिकल एनर्जी है फ्यूल का, उससे जो हम लोग हीट एनर्जी बना रहे हैं, उसके थ्रू हम लोग या तो आप कोई टरबाइन को चला रहे हो या कोई इंजन को चला रहे हो या कोई भी आप काम करो, आपके जो पिस्टन सिलेंडर का शाफ्ट है उसको आप रेसिप्रोकेट करवा रहे हैं, जो हम लोग जैसे बाइक आप चलाते हो तो बाइक में आप बताइए इंटरनल है एक्सटर्नल है, तो आप खुद ही समझो कि सर जी जो फ्यूल हम लोग अंदर डालते हैं वो अंदर में ही जलता है, तो कंबसन क्या हो रहा है, एक्सटर्नल या इंटरनल? तो आप बोलेंगे सर जी अंदर में मेरा फ्यूल जल रहा है, यानी कि इंटरनल, बाकी कंबसन हो रहा है उसी से तो आपका इंजन चलता है, उससे जो हीट एनर्जी मिल रहा है उससे आपका इंजन चल रहा है, यानी कि Internal Combustion Engine का एग्जाम्पल हो गया आपका बाइक या कार या और ऐसा इंजन जो कि इंटरनली वो हीट को प्रोड्यूस करता है with the help of chemical, chemical energy of fuel. Fuel ही डालते हैं, पेट्रोल डीजल ये सभी, कोल हो गया, ये जितनी तरह का है वो आपका क्या है, एक तरह से केमिकल एनर्जी उसके अंदर रहता है, उससे हम लोग हीट प्रोड्यूस करते हैं, उससे हम लोग वर्क डन लेते हैं। शाफ्ट को रो-, रोटेट करवा के या रेसिप्रोकेट करवा के जैसा भी कराना है, ये आपकी बात है। क्लियर my point और नॉट? तो इसीलिए यहाँ पे पूरा का पूरा एक तरह से आप बोल सकते हो कि बेसिकली ये अप्लाइड थर्मोडायनेमिक्स इसको कह सकते हैं हम लोग, अप्लाइड थर्मोडायनेमिक्स है, यानी कि थर्मोडायनेमिक्स का यहाँ पे अप्लाई किया जा रहा है, जो हम लोग वहां पढ़े उसी चीज का है। तो जो बच्चा थर्मो को पढ़ा है उसके लिए ज्यादा डिफिकल्ट बिल्कुल नहीं होने वाला है, काफी इंटरेस्टिंग लगेगा। आप होता ना भाई पुराना मूवी को फिर से नया रीमेक करा जाता है, सेम चीज है, उसमें कुछ कमियों को दूर करके आप देखेंगे पीरियोडिक टेबल पढ़ते हैं केमिस्ट्री वगैरह में बहुत सारा ऐसा, या फिर एटॉमिक स्ट्रक्चर देखते हैं हम लोग, तो एटॉमिक थ्योरी अलग अलग के द्वारा दिया गया है कि भाई पहले ये बताया गया कि ऐसा होगा स्ट्रक्चर एटम का, फिर कोई बताया नहीं नहीं ये गलती है, उसने ठीक करके ये करा। सेम यहाँ चीज करेंगे। टारगेट मेरा क्या रहेगा, एफिशिएंसी, मैक्सिमम एफिशिएंसी अचीव करना। तो हम लोग किसको फॉलो होंगे, you know that कि अगर मुझे मैक्सिमम एफिशिएंसी चाहिए हम लोग किसको यूज करते हैं, कार्नोट साइकिल को।
कार्नोट साइकिल मेरा क्या था, एक हाइपोथेटिकल था, रियल में नहीं कर सकते, प्रैक्टिकली उस साइकिल का यूज नहीं कर सकते, लेकिन हाँ ये पता है कि उससे मुझे मैक्सिमम एफिशिएंसी मिलेगा अगर ऐसा साइकिल बना लिए तो। तो हम लोग हमेशा जो भी साइकिल बनाते हैं उसका टारगेट ये रहता है कि वो मेरा कहीं ना कहीं जो है वो आपके कार्नोट की तरह बिहेव करे, यानी कि कार्नोट की तरह जैसा बना पाए, लेकिन हाँ प्रैक्टिकली पॉसिबल हो, ऐसा नहीं कि इम्पॉसिबल बना दिए। जैसे इसमें आपका आइसोथर्मल होता है और आपके रिवर्सिबल एडियाबेटिक होता है, जो दोनों आपस में एक फास्ट प्रोसेस एक स्लो प्रोसेस, और दोनों एक जैसा हो नहीं सकता, एक साथ एक ही स्ट्रोक में फास्ट और स्लो पॉसिबल नहीं है, तो मेरा इम्पॉसिबल डिवाइस है, प्रैक्टिकली उसको पॉसिबल नहीं करा जा सकता है। तो हम लोग लेकिन हाँ उससे मैक्सिमम एफिशिएंसी तो मिलता है ना। तो क्या ऐसा कोई साइकिल बनाया जा सकता है कि उसमें प्रैक्टिकल हो लेकिन एफिशिएंसी हम लोग अचीव करें मैक्सिमम, यानी कार्नोट की तरह? समझे मेरी बात की नहीं? तो एक स्टैंडर्ड मान के सब इसी के आसपास जाता है, तो उसी का उसी में जो चार प्रोसेस होता है ना उसी में हम लोग वेरी करेंगे। कांस्टेंट प्रेशर जो मान लो जो आइसोथर्मल है उसमें कांस्टेंट प्रेशर ले लेंगे, कभी कभी कांस्टेंट वॉल्यूम ले लेंगे, कभी जो एडियाबेटिक है रिवर्सिबल एडियाबेटिक उसमें कांस्टेंट वॉल्यूम डाल देंगे, चेंज करेंगे और देखेंगे कि प्रैक्टिकली पॉसिबल है मैक्सिमम एफिशिएंसी लाने के लिए। मैक्सिमम एफिशिएंसी मिल रहा है लेकिन प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है ना, तो वही चीज हम लोग देखने वाले हैं यहाँ पे। तो सबसे पहले सर जी IC Engine ये तो समझ गए, इंटरनली हम लोग यहाँ पे जला रहे हैं फ्यूल को, कोई भी किसी तरह का फ्यूल आप जला रहे हैं, ठीक है। तो सर इंजन क्या होता है वो पहले बताइए, क्योंकि अभी तक हम इंजन को डिफाइन अभी तक नहीं किए, हम लोग थर्मोडायनेमिक्स को डिफाइन किए। वो जो हीट होता है उसको डिफाइन किया गया, वो कैसे मोशन करता है, कैसे किस फॉर्म ऑफ एनर्जी से किस फॉर्म ऑफ एनर्जी में कन्वर्ट होता है, ये सभी चीज। और उसके लिए सिस्टम सराउंडिंग किसको मानते हैं, किस तरह का सिस्टम होता है, किस तरह का वर्क डन किया जाता है उससे, किस तरह का हीट ट्रांसफर किया जाता है, कितना तरह का एनर्जी होता है, उन सब के बारे में डिस्कस किए थे, राइट। यानी कि फॉर्म ऑफ एनर्जी के बारे में डिस्कस किया गया था उसमें, और इंटरेक्शन के बारे में, डायरेक्शन के बारे में, क्वालिटी के बारे में देखें अभी तक, लेकिन इंजन को अभी तक डिफाइन नहीं किया गया। तो अगर मैं इंजन को डिफाइन करूंगा तो इंजन देखो यहाँ पे सिंपल लिख दिया गया, आप भी पढ़ सकते हो, device which convert one form of energy into another form of energy. मतलब कि इंजन जो होता है, कोई भी दुनिया में जो इंजन होता है वो क्या करता है, वो देखो you know that की एनर्जी जो होता है उसको कभी भी दुनिया में, क्योंकि you know that मैं आपको बहुत अच्छी तरह समझा दिया हूं कि सिस्टम और सराउंडिंग को ऐड करके क्या होता है, यूनिवर्स होता है। और हम लोग का भी, जैसे हम हो गए सिस्टम, मेरा चार हो गया सराउंडिंग, और पूरा यूनिवर्स मतलब पूरा सारे प्लेनेट प्लेनेट गैलेक्सी वगैरह सब कुछ लेके आपका यूनिवर्स हो गया। तो यूनिवर्स का एनर्जी कभी भी लॉस भी नहीं होता है, आपको पता है कि कभी वो खत्म नहीं होगा, ना क्रिएट कर सकते हैं ना एनर्जी को यूनिवर्स का, ना ही उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, बस एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में ट्रांसफर कर सकते हैं। तो हम जो भी एनर्जी देते हैं आपके किसको, इंजन को, वो बस एक फॉर्म ऑफ एनर्जी को दूसरे फॉर्म ऑफ एनर्जी में कन्वर्ट करता है। लाइक like, आपने क्या करा, फ्यूल डाला, तो फ्यूल के अंदर क्या है, केमिकल है एनर्जी, कैसा है, केमिकल एनर्जी है, तो वो क्या करेगा, कंबसन करेगा, उसको जलाएगा, उससे होगा क्या प्रोड्यूस, हीट होगा, फ्यूल से हीट प्रोड्यूस होगा, और उस हीट एनर्जी से वो पिस्टन को धक्का देगा, वो रेसिप्रोकेट करेगा, आगे पीछे जाएगा और आपका इंजन चल पड़ेगा और आपका गाड़ी चलने लगा। तो आपने क्या करें, आप बस जो भी एनर्जी है, एनर्जी के फॉर्म को आपने चेंज करा, one of form of energy से लेकर दूसरे फॉर्म ऑफ एनर्जी को चेंज करते हैं। लेकिन भाई इंजन तो दुनिया में हजारों इंजन होता है, हम यहाँ पे किसके बारे में पढ़ने वाले हैं? सिर्फ और सिर्फ IC Engine को टारगेट करेंगे। तो बात करेंगे सर IC Engine में हम लोग भाई इंटरनल कंबसन। अभी कंबसन कब होगा? कंबसन मतलब जलाया जा रहा है, जलाया जलाने के लिए क्या मुझे जरूरत पड़ता है? टेम्परेचर, हीट का। टेम्परेचर तो उससे निकलता है, टेम्परेचर डिफरेंस का बोलते हैं हीट फ्लो होता है, लेकिन मेनली आपका यहाँ पे कंबसन करने के लिए हीट का रिक्वायर्ड होगा। यानी कि मुझे अब ऐसा इंजन के बारे में पढ़ना है जहां हीट इंपॉर्टेंट है, यानी कि हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पे हीट इंजन के बारे में। किसके बारे में पढ़ेंगे? हीट इंजन के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। अब बोलेंगे सर ठीक है, इंजन तो समझ गए, एक फॉर्म ऑफ एनर्जी को दूसरे फॉर्म ऑफ एनर्जी में कन्वर्ट करता है, और यहाँ पे बात करेगा हीट इंजन, मतलब यहाँ भी इंजन तो आ रहा है, मतलब ये भी एक फॉर्म ऑफ एनर्जी को दूसरे फॉर्म ऑफ एनर्जी में कन्वर्ट करेगा, लेकिन सर आगे हीट लग गया, इसका क्या मतलब हुआ? मतलब यहाँ पे हम लोग वैसे ही एनर्जी को कन्वर्ट करेंगे जिसके अंदर क्या रहेगा, हीट रहेगा, यानी कि थर्मल, थर्म मीन्स होता है हीट, मैं आपको समझा चुका हूँ थर्मोडायनेमिक्स, थर्म माने हीट, तो थर्म मतलब क्या होता है हीट, यानी कि थर्मल एनर्जी को हम लोग क्या करेंगे, थर्मल एनर्जी का यूज करके दूसरे फॉर्म ऑफ एनर्जी यानी कि वर्क में कन्वर्ट करेंगे, वर्क एनर्जी में करेंगे, तो कोई भी यूजफुल वर्क में हम लोग कन्वर्ट करेंगे। अब ये यूजफुल वर्क आपका रोटरी भी हो सकता है और रेसिप्रोकेटिंग भी हो सकता है। अच्छा, क्या कोई बच्चा ये जानता है जो रेसिंग कार होता है, एफ वन रेस वगैरह आप जानते होंगे, हाई स्पीड जो कार होता है, उन सब में क्या यूज किया जाता है, उसमें रोटरी इंजन यूज किया जाता है। तो ये रहा आपका रोटरी इंजन। क्या है ये? आपका रोटरी इंजन है। रोटरी मतलब घूमता है। मैं आपको एनिमेशन इसके लिए लाया हूँ, यहाँ पे एनिमेशन बेसिकली ये जो दोनों आप देख सकते हो ना, ये दोनों फिगर, ये एनिमेशन था, यहाँ चलेगा नहीं, लेकिन मैं आपको दिखा दे रहा हूँ रेसिप्रोकेटिंग इंजन कैसा होता है। देखो ये अगर आप लोग को यहाँ से क्लियर विजुअल होगा तो आप शायद देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है, ये देख सकते हो, ये जो आप देख रहे हो ना, ये क्या आपका रेसिप्रोकेटिंग इंजन है, ये आपका क्या है, रेसिप्रोकेटिंग इंजन है। इसमें देखो ये पूरा रेसिप्रोकेट आपका, सॉरी रोटरी इंजन है, I am sorry, ये रोटरी है, रोटरी ये घूम रहा है, क्या ये ये आपका रोटरी इंजन है। I hope so कि आप लोग को दिख रहा होगा विजुअल, ठीक है। ये क्या आपका रोटरी इंजन है, ये क्या आपका रोटरी इंजन है। Clear my point और not? I hope so जो मैंने आप लोग को दिखाया वो दिख गया होगा। तो क्या है ये आपका रोटरी इंजन है जो कि घूम रहा है, ठीक है, क्या है ये घूम रहा रोटरी इंजन है। क्लियर my point और नॉट? तो घूम रहा मतलब ये क्या करेगा, रोटरी करके एक फॉर्म ऑफ एनर्जी, और कैसा, चूंकि हम लोग बात करें हीट इंजन, हीट इंजन का, तो हीट इंजन यानी कि थर्मल एनर्जी को लेगा। अब बोलेंगे सर थर्मल एनर्जी मिलेगा कहां से? ये जो मैं बोल रहा हूं ये थर्मल एनर्जी, ये थर्मल एनर्जी कहां से मिलेगा सर? एक सेकंड, ये जो थर्मल एनर्जी है वो मिलेगा कहां से? यानी कि थर्मल से थर्मल हीट, हीट एनर्जी कहां से मिलेगा? फ्यूल से मिलेगा। जो आप तेल जला रहे हो, जो भी फ्यूल है, चाहे वो पेट्रोल रहे, डीजल रहे, कुछ भी आप जला रहे हो, कोल जला रहे हो, वो फ्यूल के आएगा, पेट्रोलियम में जो भी आ जाता है, समझ है मेरी बात की नहीं? उसके बाद आपको हीट जनरेट करना है, उसे हीट मिल गया, हीट एनर्जी, वो क्या करेगा थ्रू कंबसन, क्योंकि आप जो हीट दिए उसको कंबसन कराने में हेल्प करेगा, उसको जलाएगा, और जलाने से वो आगे चलकर यूजफुल वर्क, जैसे पिस्टन को, क्योंकि वर्क इक्वल टू क्या आता है, आपको ये भी पता फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, इसलिए मैंने कहा थर्मोडायनामिक्स का स्टडी होना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो डिस्प्लेसमेंट होना इंपॉर्टेंट है, और डिस्प्लेसमेंट होगा तो पिस्टन आगे पीछे मूव करेगा तब भी डिस्प्लेसमेंट होगा, अगर वो घूमेगा तब भी डिस्प्लेसमेंट, क्योंकि याद होगा मैं क्या बताया था कि इस तरह का कोई अगर हम लोग ले लेंगे इस तरह का रोटरी कोई भी शाफ्ट है और ये घूमेगा और आगे चलकर मैं रस्सी बांध दूं और एक वेट लगा दूं तो ये घूमेगा तो क्या होगा, रस्सी से वेट मेरा आगे ऊपर नीचे जाएगा, मतलब यहाँ भी डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। तो एक हो गया रोटरी इंजन और दूसरा होता है रेसिप्रोकेटिंग इंजन। रेसिप्रोकेटिंग इंजन मतलब जो आप फिगर देख सकते हो, मैं इसका भी एनिमेशन आप लोग को दिखा रहा हूं, ठीक है, जस्ट अ मिनट। ये रहा रेसिप्रोकेटिंग इंजन, ये जो आप अभी देख रहे हो ये क्या मेरा रेसिप्रोकेटिंग इंजन है। ये आपका क्या हो गया, रेसिप्रोकेटिंग इंजन हो गया। क्लियर माय पॉइंट और नॉट? ये मेरा रेसिप्रोकेट मतलब ऊपर नीचे जा रहा है, ये क्या हो रहा, ऊपर नीचे जा रहा है, तो ये मेरा रेसिप्रोकेट कर रहा है। ये कैसा इंजन हो गया मेरा, रेसिप्रोकेटिंग इंजन हो गया। रेसिप्रोकेटिंग इंजन मतलब क्या हो जाता है कि जो मेरा रेसिप्रोकेट करता है। क्लियर माय पॉइंट और नॉट? जो मेरा रेसिप्रोकेट करता है वो क्या हो जाता है, मेरा रेसिप्रोकेटिंग इंजन हो जाता है। क्लियर? चलिए, ये दोनों एनिमेशन आपको समझ आया कि नहीं बताइए मुझे। आप लोग कम से कम कमेंट किया करो, ठीक है, मुझे पता होना चाहिए कि अगर बच्चा देख रहा है तो वो बच्चा को समझ आ रहा नहीं समझ आ रहा, जब तक आप मुझे बताओगे नहीं, हाँ कि नहीं, नो, ठीक है, तो ट्राई टू रिप्लाई, जब जरूरत पड़े तभी रिप्लाई करो, ये नहीं कि हमेशा आपको पढ़ाई में ध्यान देना है, कमेंट वगैरह में नहीं, लेकिन क्या करो एटलीस्ट। रेसिप्रोकेट मतलब आगे पीछे ऊपर नीचे जा रहा है, ठीक है, तो दोनों तरह का आपका इंजन यहाँ पे हो सकता है, इतना आप समझ गए होंगे। तो अब हम लोग हीट इंजन को इसी बेसिस पे कि जो हम लोग कंबसन कर रहे हैं वो कंबसन कितने तरीके से किया जाता है। कंबसन मतलब अंदर में फ्यूल को जलाया जा रहा है, केमिकल एनर्जी ऑफ फ्यूल को हम लोग उसको थर्मल एनर्जी पे ला रहे हैं। कैसे कन्वर्ट कर रहे हैं थर्मल एनर्जी में? Through the combustion, through combination, through combustion कर रहे हैं। तो कंबसन हम लोग अलग अलग तरीके से कर सकते हैं, उसी के बेसिस पे यहाँ पे क्या करा गया, हीट इंजन को डिवाइड करा गया। अभी हम लोग IC Engine तक पहुंचे नहीं है, अभी आप पहले हम लोग इंजन समझे, फिर हीट इंजन समझे। अब हीट इंजन को हम लोग समझ रहे हैं कि ये जो, ये जो फ्यूल को जलाएं और फ्यूल को जलाए, फ्यूल के अंदर है केमिकल एनर्जी, उसको जलाया गया, क्या क्या कंबसन किया गया, और कंबसन से जला के हम लोग हीट एनर्जी लाए और उसी हीट एनर्जी वर्क डन करवा रहे हैं रोटरी या फिर रेसिप्रोकेटिंग में। तो यहाँ पे on the basis of combustion हम लोग दो भाग में डिवाइड कर देते हैं, एक होता है इंटरनल कंबसन और एक हो जाता है मेरा क्या, एक्सटर्नल कंबसन। क्या हो जाता है मेरा इंटरनल कंबसन और एक्सटर्नल कंबसन। मतलब ये जो कंबसन हम लोग करवा रहे हैं, जो कंबसन करवा रहे हैं थ्रू जो कंबसन से हम लोग जो हीट एनर्जी प्रोड्यूस कर रहे हैं वो लोग इंटरनली भी कर सकते हैं, मतलब इंजन के अंदर हम लोग फ्यूल को जला रहे हैं, या फिर एक्सटर्नल कंबसन इंजन हो जाता है, यानी कि इंजन के बाहर। जैसे इसका एग्जांपल सबसे अच्छा देखो मैं आपको बताया हूं, turbine, steam turbine, steam produce करने वाला टरबाइन। इसमें हम लोग क्या करते हैं, बाहर में कोल जलाते हैं, कोयला जो होता है उसको जलाते हैं, उससे हम लोग क्या करते हैं, स्टीम बनाते हैं, फिर वो स्टीम डाला जाता है टरबाइन पे, फिर टरबाइन रेशियो आपका घूमता है जिससे आपका एनर्जी स्टोर होता है बैटरी या फिर किसी और चीज में, जिससे बाद में इलेक्ट्रिसिटी आप कुछ भी जनरेट कर सकते हैं। तो एक्सटर्नल कंबसन हो गया, ठीक है, वो क्या होगा, एक्सटर्नल कंबसन इंजन हो गया। तो इंटरनल और एक्सटर्नल कंबसन इंजन आप देख सकते हो इस तरह से दिखाया गया है, और इसी को शॉर्ट में कहा जाता है IC engine, I for internal, C for combustion. Simple सा मतलब है इंटरनल कंबसन इंजन मतलब combustion take place inside the engine, जब आपका कंबसन जो है वो इनसाइड इंजन हो रहा है, इंजन के अंदर हो रहा है, उसको हम लोग इंटरनल कंबसन इंजन कहा देते हैं। और जो मेरा कंबसन जो है वो आउटसाइड हो रहा है, इंजन इंजन के बाहर हो रहा है, तो उसको हम लोग क्या बोलते थे, एक्सटर्नल कंबसन इंजन। और जैसा मैंने आपको फिगर समझाया कि मेरा इंटरनल कंबसन या कंबसन, जो भी कंबसन हो रहा है, कंबसन दो तरह से देख सकते हैं। और क्या इसको एक हम लोग दो सिस्टम या इंजन बोल सकते हो, एक मेरा रोटरी सिस्टम या रोटरी इंजन और दूसरा हो गया मेरा क्या, reciprocating engine. Similarly external combustion engine को भी हम लोग रेसिप्रोकेटिंग में और रोटरी में कर सकते हैं। भाई रोटरी मतलब क्या कि अभी जस्ट मैंने कहा जो रोटरी, जैसे ये जो घूमेगा चारों तरफ, रोटरी रोटर करेगा, ठीक है। इसी में आपका देखो एक तरफ आप देख सकते हो इस फिगर में, एक तरफ आपका व्हाइट आपको नजर आ रहा होगा। अगर मैं रेड कलर से आपको दिखाऊं तो ये समझ लो कि ये आपका क्या हो रहा है, ये फ्यूल आपका बर्न हो चुका है, ये बर्न हुआ फ्यूल है। और यह देख सकते हो आपका आग अभी है फायर जैसा लग रहा है, क्यों? यहाँ पे आपका जो भी फ्यूल डाला गया है ना, केमिकल एनर्जी ऑफ फ्यूल, वो उसको हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो रहा है। याद है सक्शन, फिर कंप्रेशन, फिर पावर स्ट्रोक, तो समझ लो पावर स्ट्रोक। और ये देखो स्पार्क प्लग वगैरह लगा गया, जहां से इसको क्या किया जाता है, सप्लाई करा जाता है इलेक्ट्रिसिटी, यानी कि जो स्पार्क जो जनरेट करा जाता है इसी के थ्रू किया जाता है। और ये इसको तो मैं बहुत अच्छे समझा चुका हूं आपको कार्नट में भी, सक्शन कंप्रेशन मेनली हम लोग किसका यूज करते हैं, इंटरनल कंबसन इंजन का यूज करते हैं। तो मैं आपको बता, सक्शन लेते हैं तो सक्शन देखो, अगर मैं एनिमेशन यहाँ से दिखेगा तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, शायद अगर दिख जाए तो, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एक बार ऊपर आ रहा है, एक बार फ्यूल को ले रहा है। जो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो ब्लू कलर का देखना, ठीक है, ब्लू कलर का जब आ रहा तो वो इंटेक कर रहा फ्यूल को, फ्यूल को इंटेक कर रहा तो वो नीचे की ओर जा रहा है, एक्सपेंशन हो रहा है, फिर ऊपर जा रहा तो कंप्रेशन हो रहा, उस टाइम पे स्ट्रोक होता तो रेड कलर का आ रहा है, मतलब वो आपका पावर जनरेट वहां पे हो रहा है। और पावर जनरेट के बाद देखोगे उसके बाद ब्लैक कलर से बाहर निकल रहा है, यानी कि वहां पे आपका क्या हो गया, एग्जॉस्ट हो गया। तो चार होता है स्ट्रोक, सक्शन, कंप्रेशन, ठीक है, suction, compression, power and exhaust, यही चारों स्ट्रोक के बारे में हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। हम लोग किसके, आपके IC Engine में। समझ आए मेरी बात की नहीं? I hope so यहाँ पे एनिमेशन आपको समझ गए होंगे, ठीक है। चलिए, तो ये चीज हम लोग को देखने को मिलता है इन इंटरनल कंबसन इंजन। तो ये दोनों तरह का होता है, जैसे मैंने कहा अभी जस्ट ऊपर नीचे जा रहा तो रेसिप्रोकेटिंग, ये घूम रहा, जैसे हाई स्पीड जो आपका रेसिंग कार्स वगैरह होता है वहां पे रोटरी इंजन का यूज करा जाता है। क्लियर माय पॉइंट और नॉट? ठीक है, तो उन सभी आपको रोटरी इंजन देखने को मिलता है। आप रोटरी इंजन जाना आपको समझ में आ जाएगा, कभी एनिमेशन देखना रोटरी इंजन इट्स एग्जाम्पल। या फिर मैं आपको कहा था आपको शॉर्ट्स वगैरह जो मैं जो भी चीज पढ़ाऊंगा ना, पूरा का पूरा जो प्रोडक्शन में पढ़ाने वाला प्रोडक्शन जो अभी स्टार्ट करने वाला हूं, जिसे हम लोग देखेंगे कास्टिंग के बारे में, वेल्डिंग के बारे में, मेटल फॉर्मिंग के बारे में, समझ ड्रिलिंग के बारे में, या जितना तरह का होता है सभी आपका वेल्डिंग वगैरह के बारे में सब चीज उसका छोटे छोटे एनिमेशन बना के अपने चैनल में डाल दिया गया हो, उसमें जाके आप देख सकते हो। या फिर जो मैं थर्मो में आपको बताया लॉज वगैरह का, या मैं अभी जो IC Engine बता रहा हूँ इंटरनल कंबसन इंजन अलग अलग टाइप का, ये सभी का आप एग्जाम्पल देख सकते हो कहाँ पे, ये मैं कहा मेरा नाम सर्च मारना सिंपल उत्तम सर, ठीक है, ऑटोमेटिक Uttam sir mechanical आ जाएगा, Uttam sir mechanical official YouTube channel. वहाँ पे शॉर्ट्स में जाना, वीडियो नहीं देखना, शॉर्ट्स जाना, वहाँ पे बहुत सारा शॉर्ट्स मिल जाएगा, आपको समझ में आ जाएगा एग्जाम्पल वगैरह क्या होता है, फोर स्ट्रोक टू स्ट्रोक का सबका एनिमेशन आपको मिल जाएगा। तो विजुअलाइजेशन के लिए काफी अच्छा होता है चीज़ों को समझने के लिए, क्योंकि आप देखोगे नहीं सभी चीज़ को, जब तक आप विजुअल नहीं कर पाओगे, देखोगे ना, आपको फील नहीं आ पाएगा, ठीक है। आप चीज़ों को जब तक देखोगे नहीं मजा नहीं आएगा, नहीं तो आप रटते जाओगे, एक बार देख लोगे तो काफ़ी फिर ईजी हो जाता है। तो यहाँ से हम समझ गए कि रोटरी और रेसिप्रोकेटिंग दोनों हो जाता है। अब एग्जाम्पल का बात करते हैं, जैसे Internal Combustion Engine में रोटरी टाइप का कौन कौन सा हो जाता है, तो इसमें आ जाता है आपका ओपन साइकिल जो गैस टर्बाइन होता है। देखो ध्यान से, यहाँ पे गैस टर्बाइन है क्योंकि गैस टर्बाइन यहाँ भी आएगा आपके एक्सटर्नल में भी, लेकिन ये ओपन में आएगा। ओपन का बात करा गया, ध्यान रखना, रोटरी में ओपन साइकिल गैस टर्बाइन, ये एग्जांपल हो गया किसका, रोटरी इंजन का, किसमें, IC Engine में, Internal Combustion Engine में। फिर आ जाता है आपका वेंकल इंजन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी तक क्वेश्चन नहीं पूछा गया लेकिन इसका प्रोबेबिलिटी है बहुत, आपके जेईई में एग्जाम में पूछा जाता है। तो ये एग्जाम्पल आपका जो है पूछा जाता है ए जेई में, तो आपके एग्जाम में भी पूछा जा सकता है। आपको बोल देगा Wankel engine is a example of rotary engine और रेसिप्रोकेटिंग इंजन, तो आपको सबसे पहले बोलना कि ये मेरा रोटरी इंजन का एग्जांपल है। फिर अगर बोलेगा कि Wankel engine, Wankel engine which is a rotary type engine या फिर rotary type system is an example of internal combustion engine और एक्सटर्नल कंबशन इंजन, तो you have to answer it internal combustion engine. Clear my point और नॉट? चलिए ये चीज हो गया। वहीं अगर बात करूंगा कि IC Engine में ही Internal Combustion Engine में रेसिप्रोकेटिंग टाइप का कौन होता है, तो सबसे famous auto and diesel cycle, जिसका गाड़ी चलता है ऑटो, ऑटो मतलब क्या हो जाता है, ऑटो यानी जो पेट्रोल से चलता है, और डीजल जो डीजल से चलता है। डीजल साइकिल, साइकिल जो होता है जैसे कार्नोट साइकिल, चार प्रोसेस होता है सर, तो इसमें चार चार प्रोसेस होता है, ठीक है। और टू स्ट्रोक पेट्रोल इंजन भी होता है, फोर स्ट्रोक पेट्रोल इंजन भी होता है, टू स्ट्रोक डीजल इंजन भी होता है, टू स्ट्रोक आपका पेट्रोल इंजन, मतलब दोनों में टू स्ट्रोक और फोर स्ट्रोक होता है, पेट्रोल इंजन डीजल इंजन। समझ आए मेरी बात की नहीं? तो उस तरह का देखने को मुझे मिलता है। तो यहाँ पे आ जाता है क्या, ये गैसोलीन इंजन बेसिकली बात करा ऑटो साइकिल का, ठीक है, ऑटो साइकिल का बात करें जिसमें पेट्रोल यूज किया जाता है एज ए फ्यूल के तौर पे। और अगर बात करेंगे डीजल इंजन, तो डीजल इंजन में डीजल फ्यूल किया जाता है एज ए फ्यूल के तौर पे। तो ये सब मेरा रेसिप्रोकेटिंग, मतलब ये रहा एग्जांपल, ये जो मैंने आपको वीडियो एनिमेशन दिखाया था जिसमें देखो इनलेट वाल्व है, एग्जॉस्ट वाल्व है, ये पहला, ये दूसरा वाल्व है, वाल्व है जहां से मेरा इनलेट का आता है। देखो अभी ब्लू कलर का है ना, इसमें जहाँ पे इनलेट हो रहा है, तो इनलेट हो रहा है तो इनलेट वाल्व यहाँ पे देखो ओपन होगा, इनलेट वाल्व देखो यहाँ पे क्लोज ही वाला है, इस वाला वाल्व जो है वो क्लोज है, इधर वाला क्लोज वाल्व है लेकिन इधर वाला ओपन वाल्व है क्योंकि यहाँ पे ब्लू वाला आ रहा है। जैसे अंदर आ जाएगा सक्शन करेगा, फिर आपका कंप्रेशन करेगा, फिर यहाँ पे पावर स्ट्रोक देखो यहाँ पे स्पार्क प्लग है, ठीक है। यहाँ पे क्या है अगर आप देखोगे यहाँ पे ऊपर में स्पार्क प्लग लगा हुआ है, रेड कलर से मैं दिखा रहा हूँ स्पार्क प्लग, जहाँ से स्पार्क, जैसे आप गाड़ी स्टार्ट करो स्पार्क देते हो, फिर आपका पावर मिलता है और एग्जॉस्ट बाहर से निकल जाता है।
तो ये सब एग्जांपल हो गया। और अगर बात करें हम लोग एक्सटर्नल कंबशन इंजन का, वैसे ये आपको पढ़ना नहीं है, हम लोग पढ़ रहे हैं IC Engine ये, लेकिन एग्जांपल जान लो, है ना, जब आप पढ़ ही रहे हो तो। तो रेसिप्रोकेटिंग टाइप में आ जाता है स्टीम इंजन, है ना, और स्टर्लिंग इंजन आ जाता है। और बात करेंगे rotary type external combustion engine में तो स्टीम टर्बाइन, और याद रखना यहाँ पे गैस टर्बाइन यहाँ भी होता है, गैस टर्बाइन यहाँ भी होता है, लेकिन ये क्लोज टाइप गैस टर्बाइन होता है। रोटरी एक्सटर्नल कंबशन इंजन का एग्जाम्पल होता है मेरा क्या, क्लोज गैस टर्बाइन। तो यहाँ से आप समझ गए होंगे कि क्या होता है मेरा इंजन, क्या होता है मेरा हीट इंजन, और क्या होता है classification of heat engine on the basis of combustion take place in the engine, internal और एक्सटर्नल। और इंटरनल भी होता है वो भी रोटरी और रेसिप्रोकेटिंग टाइप होता है, और एक्सटर्नल भी होता है वो रोटरी और रेसिप्रोकेटिंग टाइप होता है।